Hello everyone, welcome to Study Glows. मेरा नाम है डॉक्टर सरिता। दोस्तों, आज हम GEOGRAPHY का एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इससे पहले भी GEOGRAPHY के कुछ थ्योरीज जो हैं, जो GEOMORPHOLOGY से रिलेटेड है, उसको मैंने कराया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे ज़रूर विजिट कर लीजिएगा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी जो है वो प्लेट टेक्टोनिक की थी। आखिर प्लेट्स क्या है और प्लेट टेक्टोनिक ही ये, ये है क्या, तो इसके बारे में हम लोग जान चुके हैं। इसके बाद से जो मैंने कराया प्लेट मार्जिन, प्लेट बाउंड्री, इनमें अक्सर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, ये भी क्लियर हो चुका है। और साथ ही जो सी फ्लोर Spreading की थ्योरी है ये भी क्लियर हो चुकी है। एक और इम्पॉर्टेंट थ्योरी जो है जिसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे, तो आपको टाइम टू टाइम में GEOGRAPHY के कई इंपॉर्टेंट थ्योरी जो है वो कराती जाऊंगी। ये वो इंपॉर्टेंट थ्योरीज रहेंगे जो कि आपके UPSC एग्जाम्स या फिर कोई भी पीसीएस एग्जाम्स हो, या फिर अगर आप GEOGRAPHY के स्टूडेंट हैं तो इन थ्योरीज को आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये एक तरीके से बेसिक होती है और यही GEOGRAPHY कहलाती है। तो अगर आपने इन थ्योरीज को नहीं पढ़ा तो यानी आपने GEOGRAPHY नहीं पढ़ी। तो ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट थ्योरी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ये है convection current theory, जिसे आप thermal convection current theory भी कह सकते हैं और हिंदी में हम इसे संवहन धारा सिद्धांत कहते हैं। ये जो सिद्धांत है आपका, ये पोस्टुलेट किया गया था Arthur Holmes के द्वारा। ये जो Arthur Holmes है ये ब्रिटिशर्स थे और ये बहुत ही फेमस जियोलॉजिस्ट थे। जियोलॉजी के फील्ड में इन्होंने इनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो बहुत ही ज़्यादा सराहनीय रहा है। Arthur Holmes की जो Convectional Current Theory है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक तो ये वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी है और इसे एक्सेप्ट इसीलिए किया गया क्योंकि ये जो थ्योरी है ये चार थ्योरी को एक्सप्लेन करने में, यानी कि चार थ्योरी को बेसिक फाउंडेशन भी प्रोवाइड करती है उसके एक्सप्लेनेशन में। ये है आपका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्टिंग थ्योरी, उसके साथ ही आपका प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, साथ ही आपका ओरोजेनेसिस थ्योरी यानी कि माउंटेन फॉर्मेशन की थ्योरी जो है उसको भी ये एक की फाउंडेशन देती है। और इसके साथ ही जो सी फ्लोर Spreading theory है ये बिना Convectional Current के पॉसिबल ही नहीं है। तो मैंने जब आपको सी फ्लोर Spreading theory बताई थी तो उस दौरान भी मैंने Convectional Current theory जो है उसके बारे में चर्चा की थी, और अब जो मैं है अलग से सेपरेटली इस थ्योरी को आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि ये जो करंट्स है ये जनरेट कहाँ से होते हैं। ये जो करंट्स है ये radioactive elements की वजह से जनरेट होते हैं और ये जो radioactive एलिमेंट है ये होता है आपका mantle में। अब mantle की लोकेशन कहाँ पर है तो इसको जानने के लिए हमें थोड़ा सा इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में जानना होगा। फिलहाल मैं आपको इंटीरियर ऑफ अर्थ उतना ही बताऊंगी जितने में आप इस थ्योरी को समझ पाएँ। ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि सी फ्लोर Spreading theory जानने के लिए हमें Convectional Current theory को जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए Convectional Current theory जो है ये सोल थ्योरी कहलाता है सी फ्लोर Spreading theory का। सी फ्लोर Spreading theory जो है हालांकि मैंने पहले बताया है और उस दौरान जो है मैंने Convectional Current theory के बारे में भी डिस्कशन किया है। तो चलिए हम जानते हैं थोड़ा सा इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में।
तो चलिए ये आ गया हमारा इंटीरियर ऑफ अर्थ। और इंटीरियर ऑफ अर्थ में हमें दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों को जानना ज़रूरी है। वैसे हम लोग जब भी, भी GEOGRAPHY पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो उसकी शुरुआत जो है या तो इंटीरियर ऑफ अर्थ से होता है या फिर पहला चैप्टर सोलर सिस्टम होता है, इन्हीं दोनों में से कोई एक होता है। तो हम लोगों ने प्राइमरी क्लासेस में ही इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में पढ़ा है, लेकिन आगे चल के मैं इंटीरियर ऑफ अर्थ के ऊपर भी सेपरेट लेक्चर लेती आऊँगी। फिलहाल यहाँ पे कुछ बातों को हम जानेंगे जो कि हमारी इस थ्योरी को जानने समझने के लिए ज़्यादा ज़रूरी है। तो खास करके हम बात करेंगे यहाँ पे एस्थेनोस्फीयर की, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और अपर mantle के बारे में और क्रस्ट के बारे में, ठीक है। तो हमारा जो एस्थेनोस्फीयर है, सबसे पहले इसकी लोकेशन हम लोग जानते हैं कि इसकी लोकेशन है कहाँ। तो इसकी लोकेशन जो है ये अपर mantle के ऊपर है और इनर क्रस्ट के नीचे है, ठीक है। तो क्रस्ट भी हमारा दो पार्ट में है, जैसे अपर क्रस्ट है उसके बाद से आउटर क्रस्ट हो गया, उसके बाद से इनर क्रस्ट हो गया। और mantle भी हमारा दो है, एक हमारा लोअर mantle है और एक अपर mantle है। तो हमें फिलहाल जो जानना है वो अपर mantle के बारे में जानना है और एस्थेनोस्फीयर के बारे में जानना है और इनर क्रस्ट के बारे में जानना है, क्योंकि इन्हीं दोनों के बीच में हमारा जो लोकेशन है एस्थेनोस्फीयर का वो मौजूद है। तो एस्थेनोस्फीयर एक्चुअल में है क्या, इसको मैं बता देती हूँ। एस्थेनोस्फीयर आप कह सकते हैं कि ये मैग्मा चैम्बर है। जी हाँ, जो हम radioactive एलिमेंट के बारे में बात कर रहे हैं वो radioactive एलिमेंट जो है वो एस्थेनोस्फीयर में ही मौजूद है। तो चलिए यहाँ तो हमें क्लियर हो गया कि आखिर हमारा जो radioactive एलिमेंट है वो मौजूद कहाँ है, तो वो एस्थेनोस्फीयर में मौजूद है। यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछना चाहूंगी कि क्रस्ट और mantle को सेपरेट करने वाला ट्रांजिशन जोन जो है वो क्या कहलाता है, और GEOGRAPHY वाले स्टूडेंट से मुझे ज़्यादा उम्मीद रहेगी। और जिस ट्रांजिशन जोन के बारे में मैं आप लोगों से पूछ रही हूँ ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन जोन है, इसका नाम आप लोग मुझे ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो ये जो हमारे होम्स हैं इनका ये मानना है कि ये जो भूगर्भिक चट्टानें हैं, यानी कि जो अंदर एस्थेनोस्फीयर में rocks हैं, ये सारे रॉक किस फॉर्म में होते हैं, ये मॉल्टन मैग्मा के फॉर्म में होते हैं। सबको पता है कि अंदर का भाग जो है यहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा होता है, जिस वजह से जो भी हमारे पास rocks हैं ये मॉल्टन फॉर्म में रहते हैं और यहीं से radioactive एलिमेंट जो है जनरेट होता है। ये खास करके radioactive एलिमेंट जनरेट करने वाले, ये थर्मल जनरेट करने वाले कौन से एलिमेंट्स हैं, ये आपके थोरियम है, यूरेनियम है, पोटेशियम है, क्योंकि यही जो है ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर उत्पन्न कर पाते हैं। और जो Arthur Holmes है इन्होंने ये जो पूरा भूपृष्ठ है इसको दो पार्ट्स में इन्होंने बांटा है, इसके इन्होंने दो परत माने हैं। वैसे तो GEOGRAPHY वाले स्टूडेंट को पता होगा, या फिर आप लोगों ने जब भी इंटीरियर ऑफ क्रस्ट पढ़ा होगा, सॉरी इंटीरियर ऑफ अर्थ पढ़ा होगा, तो उसमें आप लोगों को जानकारी होगी कोर है, mantle है, उसके बाद से क्रस्ट है। और इसको अगर हम लोग किस कंपोजिशन से ये बना है, इस कंपोजिशन के बारे में हम लोग बात करें तो ये सियाल है, सीमा है और निफे से बना हुआ है। तो उसी तरीके से हमारे जो होम्स है इन्होंने इसे दो परतों से बना हुआ माना है।
पहला जो ऊपरी परत है वो इन्होंने सियाल का माना है और निचला जो परत है उसे इन्होंने सब स्ट्रेटम का माना है। तो सब स्ट्रेटम का इन्होंने किसे माना है वो मैं बता दूं, सब स्ट्रेटम जो है उन्होंने इससे माना है, यानी कि एस्थेनोस्फीयर का जो इलाका है ये सब स्ट्रेटम जोन है। और जो होम्स हैं उनका ये मानना है कि जो ऊपरी परत है यानी कि क्रस्ट जो है वो सब स्ट्रेटम के ऊपर तैर रहा है। यहाँ पर मैं एक और बात ऐड कर देती हूँ कि जब भी हम इंटीरियर ऑफ अर्थ में जाते हैं तो वहाँ पे प्रत्येक 32 मीटर में एक डिग्री टेम्परेचर इंक्रीज कर जाता है और इसी वजह से जो हमारा एस्थेनोस्फीयर है यानी कि सब स्ट्रेटम जोन जो है, यहाँ पर जो भी हमारे rocks है वो मॉल्टन फॉर्म में पाए जाते हैं और ये बहुत ज़्यादा हीट जनरेट करते हैं और हीट जनरेट करने की वजह से ही यहाँ पर Convectional Current जो है वो चलना शुरू हो जाती हैं। यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ याद दिलाना चाहती हूँ, ये है प्लेट्स के मूवमेंट के बारे में। ऑलरेडी हम लोगों ने जब प्लेट टेक्टोनिक पढ़ा था और बाद में मैंने प्लेट बाउंड्री और प्लेट मार्जिन जब डिस्कस किया था तो उसमें हमने प्लेट मूवमेंट्स के बारे में बात की थी। ये जो मूवमेंट है तीन तरीके से होते हैं। एक आपका डाइवर्जेंट है, जब दो प्लेट्स एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में जाती है, और फिर आपका कन्वर्जेंट है, जब दो प्लेट्स एक दूसरे के सामने आती है, एक दूसरे से मीट करती है, और तीसरा जो है वो ट्रांसफॉर्म है, यानी कि जब दो प्लेट्स एक दूसरे के पैरेलल रन करती हैं। ये क्या है, ये प्लेट, ये मूवमेंट्स ऑफ प्लेट है। मूवमेंट्स ऑफ प्लेट हमें जानना इसीलिए भी ज़रूरी है कन्वेंशनल थ्योरी में, क्योंकि जो हमारे होम्स है इनका ये मानना है कि जो क्रस्ट है ये सब स्ट्रेटम के ऊपर स्विम कर रहा है। और क्रस्ट क्या है हमारा, क्रस्ट हमारे प्लेट्स हैं, ठीक है, मेजर पीसेज ऑफ rocks हैं। और ये rocks किस तरीके से मूव कर रहे हैं, तो ये rocks जो है इन्हीं तीन तरीके से मूव कर रहे हैं। और ये जो मूवमेंट्स हो रहे हैं इस मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, तो इस मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है हमारा Convectional Current. अब देखिए अर्थ के अंदर, ठीक है, इंटीरियर ऑफ अर्थ में जो radioactive एलिमेंट है इसमें टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो जो सब स्ट्रेटम है उस सब स्ट्रेटम से Convectional Current चलना शुरू हो जाती हैं और इन्हीं Convectional Current को इस थ्योरी में Arthur Holmes ने बताया है। तो ये जो radioactive एलिमेंट है इनमें जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है तो जो क्रस्ट है यानी कि जो सियाल की परत है वहाँ से तो ये रेडिएशन के द्वारा बाहर निकल जाती है, एटमॉस्फेयर में चली जाती है, लेकिन जो सब स्ट्रेटम है यानी कि अंदर का जो हिस्सा हमने बताया सब स्ट्रेटम, यहाँ पर ये इकट्ठा हो जाता है। देखिए जो सियाल की ऊपरी परत है यानी जो हमारा क्रस्ट है ये एक साल में 60 कैलोरी टेम्परेचर पर स्क्वायर सेंटीमीटर के रेट से वायुमंडल में यानी एटमॉस्फेयर में जाके ये समाप्त हो जाता है, खत्म हो जाता है। जबकि जो हमारा सब स्ट्रेटम है यहाँ पर जो टेम्परेचर है ये इकट्ठा होते रहता है और ये इमिट कर नहीं पाता है। तो ये क्या करता है, यहाँ पर जो radioactive एलिमेंट्स हैं इनका डिसइंटीग्रेशन होना शुरू होता है यानी कि विघटन होने लगता है और Convectional Current जो है यहाँ से चलना शुरू हो जाती हैं।
देखिए, ये जो Convectional Current है ये दो फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है। सबसे पहले तो थिकनेस ऑफ क्रस्ट है और उसके बाद से uneven distribution of radioactive elements है। तो थिकनेस ऑफ क्रस्ट के बारे में हम लोग बात करें तो इक्वेटर के नज़दीक क्रस्ट की थिकनेस कितनी है और पोल्स के पास उसकी थिकनेस कितनी है, ये बात हो गया। और एक और यहाँ पे थिकनेस से जुड़ा हुआ है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की क्या थिकनेस है और जो ओशियनिक क्रस्ट है उनकी क्या थिकनेस है, तो इसके ऊपर भी हमारा जो Convectional Current है वो डिपेंड करता है। और साथ ही Convectional Current के लिए जो ज़्यादा से ज़्यादा हीट जनरेट होना है ये काम जो है radioactive elements करेंगे और radioactive elements जो हैं इनका डिस्ट्रीब्यूशन हर जगह इवन नहीं है। अब यहाँ पे मैं जो Convectional Currents है इनके मूवमेंट के बारे में बता दूं तो एक जो मूवमेंट है उसे हम असेंडिंग करंट्स बोलते हैं और एक जो है वो डिसेंडिंग करंट्स होती हैं। तो असेंडिंग करंट्स का मतलब क्या हुआ कि ये वो लिम्स हैं जो कि ऊपर की ओर जा रही हैं। जब Convectional Current जो है नीचे से ऊपर की ओर जा रहा है तो ये हमारा असेंडिंग करंट्स हैं। और दूसरा जो लिम्स है ये डाउन होता है, यानी कि ये डाउनवर्ड होता है, ये डिसेंड करता है। तो जब Convectional Current जो है वो नीचे की ओर उतरना शुरू करती हैं तो ये हमारा क्या कहलाता है, ये डिसेंडिंग करंट कहलाता है। और एक और चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि ये जो Convectional Current है ये सिर्फ धरती के नीचे नहीं चल रही है, बल्कि हमारा जो एटमॉस्फेयर भी गर्म और ठंडा होता है तो वहाँ पर भी जो Convectional Current है वो काम करती हैं। देखिए, अब जो बात आती है वो ध्यान देने वाली बात है। बात यह है कि जो हमारा इक्वेटर का रीजन है वहाँ पे जो क्रस्ट है उसकी थिकनेस ज़्यादा है, तो उसके नीचे का जो सबस्ट्रेटम है वहाँ पर जो radioactive एलिमेंट है वो ज़्यादा हीट जनरेट करती है और ऊपर चूँकि क्रस्ट की मोटाई ज़्यादा होने की वजह से इक्वेटर के पास से जो रेडिएशन है वो ज़्यादा नहीं हो पाता है, तो यहाँ पर जो हमारा Convectional Current है वो असेंडिंग फॉर्म में चलना शुरू हो जाता है। जबकि अगर हम पोल रीजन के बारे में बात करें तो वहाँ की जो डेप्थनेस है वो शैलो डेप्थनेस है, कम गहराई है, तो इस वजह से होता क्या है कि यहाँ पर जो Convectional Current है वो डिसेंट करना शुरू कर देती है, यानी कि यहाँ पे जो radioactive एलिमेंट है और ऊपर क्रस्ट की मोटाई जो है वो कम होने की वजह से क्रस्ट से रेडिएशन हो जाता है और नीचे जो है Convectional Current वो जो है डिसेंडिंग फॉर्म में चलना शुरू कर देती है। और अगर हम बात करते हैं कॉन्टिनेंटल क्रस्ट और ओशियनिक क्रस्ट की, तो जो हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है उसके नीचे radioactive एलिमेंट जो है वो ज़्यादा हैं ओशियनिक क्रस्ट के कंपैरिजन में। इसीलिए जो हमारा कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है जहाँ पे radioactive एलिमेंट ज़्यादा है तो वहाँ पे हीट ज़्यादा जनरेट होती है, तो वहाँ पर जो हमारे Convectional Current है उसके राइजिंग लिम्स होते हैं। और जबकि जो हमारा ओशियनिक क्रस्ट है वहाँ पर चूँकि radioactive एलिमेंट कम होने की वजह से वहाँ पर जो Convectional Current है वो डिसेंडिंग फॉर्म में चलता है।
और इसी तरीके से हमें देखने को मिलता है कि जब राइजिंग लिम्स जो हैं ये आपस में मीट करते हैं तो ओशियनिक रिज जो है उसका फॉर्मेशन होता है और जो सी फ्लोर है उसकी Spreading होना शुरू हो जाती है, क्योंकि दो राइजिंग लिम्स जो हैं जब ऑपोजिट डायरेक्शन में जाना शुरू कर देते हैं तो बीच में मैग्मा जो है वो भरना शुरू हो जाता है। सी फ्लोर Spreading theory में यही बात मैंने आपको बताई है। और जब जो लिम्स हैं वो नीचे की ओर गिरना शुरू कर देते हैं तो सबडक्शन होता है और ट्रंचेस का फॉर्मेशन होता है। तो इसके लिए आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है लिम्स जो है नीचे की ओर जा रही हैं, सबडक्ट कर रही हैं और इसीलिए यहाँ पे ट्रेंचेस बन रहा है। जबकि यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर ये जो अपर लिम्स है, ये जो लिम्स ऊपर की ओर जा रही हैं, तो ये यहाँ पे जो क्रस्ट है, वीकेंड क्रस्ट जो ओशियन का है, इसको ये ब्रेक कर रही है, इसको ये तोड़ रही है और बीच में मैग्मा भर रहा है और इवेंचुअली मैग्मा जो है ये आपका ओशियनिक वाटर से सॉलिडिफाइंग होना शुरू हो जाता है और तब जाके यहाँ पे क्रस्ट बनना, सॉरी तब जाके यहाँ पर जो है रिज्ड बनना स्टार्ट हो जाता है। और इस तरीके से Arthur Holmes की जो थ्योरी है Convectional Current Theory, ये एक साइक्लिक पैटर्न में काम करती है और बहुत सारी जो थ्योरीज हैं उनको भी एक्सप्लेन करती है, जैसे कि फॉर्मेशन ऑफ जियोसिंक्लाइन के बारे में बताती है, ऑरोजेनेसिस यानी कि फॉर्मेशन ऑफ माउंटेन्स के बारे में बताती है, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरीज जो है उसको भी सपोर्ट करती है और साथ ही ये एक सोल थ्योरी के रूप में काम करती है सी फ्लोर Spreading theory के लिए। तो I hope आपको Convectional Current Theory अच्छे से समझ आई होगी। इसी तरीके की geography की बहुत सारी थ्योरीज मैं टाइम टू टाइम लेते आऊँगी और इसके लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लेक्चर को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर करें और कैसा आपको लेक्चर लगा कमेंट भी ज़रूर करें। So here is the end of this lecture. Thank you so much for your attention and your support.